हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग ALP technician एग्जाम 2018 में गणित से पूछे गए सभी प्रश्न को एकदम बेसिक से समझेंगे। आज का ये क्लास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सातवां प्रैक्टिस क्लास है। अगर आपने इससे पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए। तो चलिए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने कोई वस्तु पंद्रह सौ रुपये में खरीदी और उसे बारह परसेंट के लाभ पर बेच दिया, तो वस्तु का बिक्री मूल्य क्या था? देखिए, एक वस्तु को पंद्रह सौ रुपया में खरीदा जाता है और इस वस्तु को बारह परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है। अगर इस वस्तु पर बारह परसेंट का लाभ चाहिए तो इसका निकालेंगे एक सौ बारह परसेंट, परसेंटेज हटाएंगे, नीचे आ जाएगा एक सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। पंद्रह गुना एक सौ बारह करेंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह मल्टीप्लाई में एक सौ बारह करेंगे संख्या आ जाएगा सोलह सौ अस्सी। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर दो है, आदित्य को एक परीक्षा में अठहत्तर परसेंट अंक प्राप्त हुए, यदि उसे छह सौ तिरसठ अंक प्राप्त हुए तो अधिकतम अंक कितने थे? देखिए, आदित्य को अठहत्तर परसेंट अंक प्राप्त होता है, इसका वैल्यू आपको कितना दिया गया है? तो इसका वैल्यू आपको दिया गया है छह सौ तिरसठ। आपसे पूछा गया है अधिकतम अंक कितना था, तो अधिकतम अंक हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। इस हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आपसे पूछा गया है। देखिए, इसका वैल्यू निकालने के लिए इसके सामने जो संख्या है उसको पहले लिखेंगे, यानी एक सौ आ जाएगा ऊपर, इसके नीचे आ जाएगा सेवेंटी एट परसेंट और मल्टीप्लाई में आ जाएगा छः सौ तिरसठ। अठहत्तर से काटेंगे छः सौ तिरसठ कट जाएगा एट पॉइंट फाइव बार में, मल्टीप्लाई में आ जाएगा एक सौ। इन दोनों को सॉल्व करेंगे संख्या आ जाएगा आठ सौ पचास, अधिकतम अंक हो जाएगा आठ सौ पचास। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या का तीस परसेंट का मान तैंतीस है, तो आपसे पूछा गया है वह संख्या क्या है। देखिए, संख्या मान लेते हैं x है, x का तीस परसेंट कितना दिया गया है, तो x का तीस परसेंट आपको दिया गया है तैंतीस, तो बराबर में आ जाएगा तैंतीस, परसेंटेज हटाएंगे नीचे आ जाएगा एक सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन से कट जाएगा तैंतीस ग्यारह बार में, तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा, x बराबर में आ जाएगा दस, मल्टीप्लाई में आ जाएगा ग्यारह। इसको सॉल्व करेंगे x का वैल्यू निकल के आ जाएगा एक सौ दस। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन नंबर चार है, एक प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को पार करने के लिए चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाली 180 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी द्वारा कितना समय लिया जाएगा? देखिए, ट्रेन की स्पीड आपको दिया गया है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए फाइव अपॉन में अठारह से करेंगे मल्टीप्लाई। अठारह से काटेंगे चौवन कट जाएगा तीन बार में, तो चाल निकल के आ जाएगा पंद्रह मीटर पर सेकेंड। ट्रेन की स्पीड है पंद्रह मीटर पर सेकेंड। अब देखिए, ट्रेन की लंबाई आपको दिया गया 180 मीटर, तो दूरी कितना हो जाएगा? दूरी हो जाएगा 180 मीटर। दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। चाल दिया गया है पंद्रह मीटर पर सेकेंड, समय आपसे पूछा गया है। पंद्रह से काटेंगे 180 कट जाएगा बारह बार में, तो समय कितना आ जाएगा? समय इसको लग जाएगा बारह सेकेंड। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, संख्या पाँच हजार सात सौ छिहत्तर का वर्गमूल कितना होगा? देखिए, आपको संख्या दिया गया है फाइव सेवन सेवन सिक्स, इसका आपसे पूछा गया है वर्गमूल क्या होगा। इसका वर्गमूल निकालेंगे बेसिक से, सात से लगाएंगे कितना आ जाएगा? संख्या आ जाएगा उनचास, यहाँ पे संख्या आ जाएगा सेवन, संतावन में से उनचास घटाएंगे संख्या आ जाएगा आठ, इसके बाद संख्या आ जाएगा सेवन सिक्स। इन दोनों को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा? संख्या आ जाएगा चौदह। अब कितना से भाग लगेगा? अब भाग लगेगा सिक्स से, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा? तो संख्या आ जाएगा आठ सौ छिहत्तर। आठ सौ छिहत्तर में से आठ सौ छिहत्तर घटाएंगे कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। यहाँ पे संख्या आ जाएगा सिक्स, तो इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा? तो इसका वर्गमूल आ जाएगा छिहत्तर। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसी भिन्न को जब वन अपॉन में थ्री में से घटाया जाता है तो वन अपॉन में बारह शेष बचता है, तो वह भिन्न क्या है? देखिए, एक संख्या आपको दिया गया है वन अपॉन में थ्री, इस संख्या में से मान लेते हैं एक्स को घटाने पर शेष बचता है वन अपॉन में बारह, ठीक है। वन अपॉन में थ्री आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा वन अपॉन में बारह और बराबर में चला जाएगा एक्स, तो एक्स आ जाएगा प्लस में थ्री और बारह, इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे कितना आ जाएगा? तो इन दोनों का एलसीएम आ जाएगा बारह, तीन से डिवाइड करेंगे बारह कट जाएगा चार बार में, माइनस में आ जाएगा वन, तो कितना आ जाएगा थ्री अपॉन में संख्या आ जाएगा बारह, इसको काटेंगे कितना आ जाएगा? तो संख्या आ जाएगा वन अपॉन में फोर, तो भिन्न हो जाएगा वन अपॉन में फोर। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन नंबर सेवन है, राही ने किसी बैंक में छह सौ रुपये की धनराशि को जमा कराया जिस पर उसे आठ परसेंट प्रतिवर्ष साधारण ब्याज प्राप्त होता है। यदि राही ने पाँच वर्षों तक बैंक में धनराशि को रखा तो उसे ब्याज के रूप में कितनी राशि प्राप्त होगी? देखिए, राही छह सौ रुपया बैंक में जमा करवाती है, एक साल का रेट है आठ परसेंट, तो पाँच साल में कितना हो जाएगा? चालीस परसेंट हो जाएगा। इस मूलधन पर इसको चालीस परसेंट का ब्याज मिलेगा। परसेंटेज हटाएंगे, नीचे आ जाएगा एक सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। अब कितना आ जाएगा? तो संख्या आ जाएगा दो सौ चालीस, ब्याज उसको मिलेगा दो सौ चालीस रुपया। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन में आपको इस संख्या का स्क्वायर पूछा गया है, इस संख्या का स्क्वायर कितना होगा ये आपसे पूछा गया है। देखिए, आपको संख्या दिया गया है ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह, इस संख्या का आपसे पूछा गया है स्क्वायर क्या होगा। तो इसका स्क्वायर निकालने के लिए सबसे पहले आपको देखना है इस संख्या में कितने डिजिट है। तो इस संख्या में पाँच डिजिट है, इसके लिए सिंपल आपको पाँच तक लिखना है। तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया। अब आपको घटते क्रम में संख्या को लिखना है। पाँच में एक कम करेंगे संख्या आ जाएगा चार, चार में एक कम करेंगे तीन आ जाएगा, तीन में एक कम करेंगे दो आ जाएगा, दो में एक कम करेंगे वन आ जाएगा। यही हो जाएगा इसका परफेक्ट स्क्वायर। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन है, यदि आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कोई धनराशि फाइव अपॉन में दो वर्षों में तीन सौ रुपया हो जाती है तो निवेशित धनराशि क्या है? देखिए, एक साल का रेट आपको कितना दिया गया है, तो एक साल का रेट आपको दिया गया है आठ percent. Two point five year में कितना हो जाएगा? फाइव अपॉन में टू का मतलब होता है टू पॉइंट फाइव ईयर। तो टू पॉइंट फाइव ईयर का निकालने के लिए सिंपल मल्टीप्लाई करेंगे टू पॉइंट फाइव से, कितना आ जाएगा? बीस परसेंट का ब्याज मिलेगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन में आपसे कहा गया है टू पॉइंट फाइव ईयर में तीन सौ रुपया अमाउंट हो जाती है। अगर अमाउंट तीन सौ रुपया हो जाता है, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट इसमें मूलधन होगा और बीस परसेंट क्या होगा, तो बीस परसेंट इसमें ब्याज होगा। इसका सम आपको कितना दिया गया है, इस एक सौ बीस का वैल्यू आपको दिया गया है तीन सौ रुपया। आपसे पूछा गया हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या होगा, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आपसे पूछा गया है। अब देखिए इसका वैल्यू निकालने के लिए इसके सामने जो वैल्यू है उसको पहले लिखेंगे, यानी एक सौ आ जाएगा ऊपर, नीचे आ जाएगा एक सौ बीस और मल्टीप्लाई में आ जाएगा तीन सौ। इसी को आपको सॉल्व करना है। जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन से काटेंगे बारह कट जाएगा चार बार में, चार से काटेंगे एक सौ कट जाएगा पच्चीस बार में, तो पच्चीस गुना दस करेंगे कितना आ जाएगा, तो दो सौ पचास रुपया हो जाएगा निवेशित धनराशि। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाइथागोरस त्रिक है? आपसे पूछा गया इन चारों में से कौन सा पाइथागोरस त्रिपलेट है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, इसका राइट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।